गाइस मेरा नाम है आरूश और आप देखे टीटीवी टेकनोलोजीज जा पर हम लोग मशीन और बिजनेस रिलेटेड वीडियो बनाते हैं उसके बाद लेजर कटेंग मशीन जो है वो भी हम लोग की पास ready stocks रहता है वो भी हम लोग आपको दिखाएंगे उसके बाद हम लोग आपको दिखाएंगे कि CNC router मशीन जो है इसको लेने के लिए अभी भी भी बहुत अफ़ा आता है थीक है बहुत कस्टुमर्स जो है उनको इतना समझ भी नहीं आता कि कौन सा मशीन ले, क्या होना चीए, speed कैसे बढ़ता है, machine का quality कैसे define करता है, तो आज इस वीडियो पे हम लोग complete tutorial देंगे, आपको complete knowledge देंगे, वीडियो का skip मत करना, वीडियो पे बने रही है, मैं आपके लिए सारा सारा information देते रहूंगा, तो बने रही है इस वीडियो पे, आज बहुत मैने बाद हम लोग आपके लिए वीडियो लेके आ रहे है, मैं खुद live रहे के आपके लिए वीडियो लेके आ रहा हूँ, actually क्या है, बहुत जादा busy मतब कुछ दिन से हम लोग थे, क्योंकि पहले जो हम लोग का warehouse था, वो थोड़ा साथ चोटा हो रहा था, अभी जो हम लोग का warehouse है, हम लोग बड़ा वाला, I mean थोचा बड़ा साइस का warehouse में shift किये है, प्लस हम लोग का machines का manufacturing भी हम लोग start कर दिये, गौहाटी के अंदर, ठीक है, गौहाटी असाम में, as of now, हम लोग ही, मतलब मे बहुत, मतलब गलत चीज हो जाता है, क्योंकि machines अगर आपका बंद परावर आएगा, अगर आप कोई trader के थो, या फिक कोई broker के थो से आप machines ले रहे है, तो उस जगा पे आपको जो है problem face करना पड़ता है, क्योंकि machinery चीज है, आप मेरे से लोग, चाए दुनिया में किसी से लोग, problem आही सकता है, लेकिन उस problem का solution आपको जितना जल्दी मिले, वो आपके लिए सही रहता है, दूसरा important factor है, जितने भी spare parts मेशीन के, वो हम लोग के पास ready stock रहता है, क्योंकि हम लोग machines को assemble करते हैं, कुछ-कुछ machines हम लोग manufacture भी करते हैं, मैं आपको full guidance दूंगा, आज मे देख सकते हैं, यह rotary के साथ लगावा है, यह जो नीचे वाला part है, इसमें हम लोग rotary attachment करते हैं, 300 mm का z-axis है, यह जो होता है, यह वाला आपका z-axis का height होता है, आप जैसे देख सकते हैं, मैशीन पर spindle लगावा नहीं है, काफी heavy duty machine है, जैसे कि पुरा का पुरा machine का structure देख सकत है, यह पर हम लोग अभी aluminium का T-slot लगाया हुआ है, यह जिसको हम लोग aluminium का T-slot बोलते हैं, इसके ओपर PVC का पट्री लगता है, machines का जो stand रहता है, stand के नीचे भी हम लोग stand लगाते हैं, जैसे यह आप देख सकते हैं, यह जो hall है, इसके अंदर हम लोग stands लगाते हैं, तो उ उसके बाद में भी जैसे हम लोग के पस anytime ready stock machines में बल जागा, यह सारी 1325 का model है, 1325 का model जो है, वो सबसे ज्यादा चलता है, आप जैसे की देख सकते हैं, हम लोग का पुरा factory हैं, आपका और हम लोग का clients हैं, हम लोग के आशिरवात से और आप लोग के support से आज इतना तक आप हैं, हम लोग आज के रेट में ready stock machinery anytime रहत रहे हैं, गौहाटी के अंदर, गौहाटी में बहुत कम जन या फिर मेरी सबसे तो नई के बराबर आदमी लोग है, जो की machines रख रहा होगा, जैसे अब देख सकते हैं, हम लोग का machines का पुरा का पुरा का पूरा काम कर रहे हैं, जैस इसमें आप लकरी के साथ पत्थर वगएरा सारा काम एक साथ कर पाएंगे, इसमें जैसे आपका granite में, stones में, सब चीज में engraving, cutting वगएरा का काम हो जाएगा, साती साथ आपका wooden का WPC, जितना भी काम हो, सब भी हो जाएगा, जैसे आप पीछे देख सकते हैं, पीछे हम जादा हो गया पुरा एकदम, यह वाला जो है, friends, यह हम लोग कभी-कभी डेमो चलाते हैं, यह वाला मशीन पर, तो यह वाला हम लोग काफी पुराना मशीन है, और इसमें हम लोग काम कर रहे थे, तो जैसे कुछ-कुछ, जैसे cutting वगएरा हम लोग करके रखते हैं, जैसे यह गनेश जी का हम लोग यह cutting किये थे, ठीक है, फिर यह जैसे PVC foam board के उपर भी हम लोग के cutting किये थे, अब जैसे इसका finishing देख पा रहे हैं, तो हम लोग के पास, friends, anytime CNC router machine हो गया, यह फिर laser cutting machines हो गया, वो anytime हम लोग के पास ready stock रहता है, यह जैसे अभी हम लोग के पास laser cutting machine working area है, 120 watt के साथ, tube के साथ आपको मिल जाएगा, इसका जो controller है, हम लोग के पास आपको रंदा machine भी मिल जाएगा, रंदा machines का भी हम लोग के पास, friends, काफी सारा variety है, तो रंदा machines भी जैसे यह हम लोग का बैंट्सों के साथ machine लगाया हुआ है, ऐसे हम लोग के पास बिना बैं अभी जैसे यह वाला machine देख सकते है, अभी हम लोग का अब रेडी हुआ ही यह गानेट्री है, तो गनेट्री है, यह लोग का थेकनेस देख सकते हैं, इतना हेवी लेग है, यह लेग के ओपर यह गनेट्री लगता है, अब यह वाला machine अभी तक fully ready नहीं हुआ है, तो इसलि पर हम लोग की पास यह साफर पुराना लेजर परा ओऊ है यह भी हम लोग की पास second-end laser है तो यह भी एक client का था वो आख्छली हम लोग से नया लेजर लिया है दो लेजर तो हम लोग को देखे गया है यह भी एक पुराना लेजर हम लोग का यह हम लोग का छोटा-मोटा वर्क स्टेशन है अभी तक हम लोग का जो फैक्टरी है यह ओफिस है फुली रेडी नहीं हुआ है अब देख सकते हैं अल्मोस हम लोग का 5000 स्पर फिट का हम लोग का आज की रेट में यह जापे हम लोग मशीन तो है वो रेडी स्टॉक में रखते हैं जैसी यह आप सारे मशीन देख सकते हैं हम लोग के पास 365 डेज अनी टाइम रेडी स्टॉक ही रहेगा कभी भी ऐसा नहीं है कि आप से हम लोग पैसा लेंगे फिर हम लोग आपको आपकी लिए कई से दूसरे मेशीन का देलिवरी होता है ठीक है और सारे मेशीन देख से बहुत रॉबॉस्ट है यह हम लोग का offense फ्रॉम पलस उपर में फोर में रोम और आए मैंने बिजनस टार्ट किया था तो आज इस हिसाब से इस मुकाम तक मैंने पहुचा हूँ तो यह सब मतलब जो है आप लोग का सपोर्ट के वज़से आप लोग का काफी सारा मेरे पास मैसेज़ेस आता है कॉमेंट्स आता है कि मशीन आपका आपका जो समझाने का तरीका है ब तो कुछ करने का टाइम ही नहीं मिलता जैसी यह राटर मेशिन का सारा स्टॉक मेरे कैबिन के अंदर ही घुसा के रख दिया इन्हों ने तो इसके बाद में भी आपको जैसे पता रहेगा हम लोग और भी वेराइटी ऑफ मेशिन के उपर डिल करते हैं यह भी हम लोग का ज यह वाला इसी अभी तक पिटिंग भी नहीं हुआ है तो धीरे धीरे करके हम लोग और भी आगे चा रहे हैं यह सारा स्पिंडल्स हम लोगा तो जैसे मैं अपना फैक्टरी का टूर करा रहा हो आपको आपको अगर थोड़ा सा बोल लग रहा होगा तो बताईए हम लोग को इस मƠलों का फैक्टरी का आउटसाइड लिया है से तरु का छुदुनल्स हैस्टर आपको अपर करें कि शूटा मघता पार्ट को देलीवर करते हैं यह वाला स्वा C सब लोग है यह पे हम साइट में आठाव है इसे कि आप देख पा रहा है यह भी दूसरा कुछ था है एक। है सो यह हम रोगा जो इन जाड़ Chief आमें हैं इसी ऐफ इसी ऐसके सा अभी देखिए या पर इतना कच्रा पड़ा हुआ है अभी देख साफी नहीं हुआ है तो यह हम लोग का अभी फैक्टरी के अंदर आ गया है तो जैसे यह देख पार है अभी मैंने आपको मेरा फैक्टरी कर दूर करवाया हो सकता थोड़ा सा लग रहा होगा लेकिन यह मेरा बहुत एक अंदर से इच्छा था कि नहीं आज जिस मुकाम पर मैं हूँ या फिर जार से भी छोटा से स्टार्ट करके आया था आप लोग को दिखाना यह मेरा मतब रिस करने के लिए जितने भी आपको डिजाइन करने के लिए ट्रेनिंग चीए मशीन ऑपरेशन का चीए हम लोग सब चिस का यह पे इंस्टिट्यूट बना रहे हैं यहां पे हम लोग क्या सिखाएंगे मैं आपको फूर सा इक आइडिया दे देता हूं सबसे पहले हम लोग कोर वो फोटो से आपकी सिसाब से एक 3D डिजाइन बना सकते हैं, चाहिए वो दर्वाजा का हो, चाहिए वो आपका बैठ का हो, या फी सोफा का हो, वो पुरा हम लोग आपको डिजाइनिंग सिखाएंगे, उसके बाद आपको लाइव मशिन के उपर भी हम लोग ट्रेनिंग दे होता है, किसी को कम्पिटर पकानना भी नहीं आता है, किसी को फूरा सा बेसिक नॉलेज आ जाता है, जो भी है वो हम लोग डिसकस करेंगे बाद में, बेसिक इंपोर्टेन चीज़ क्या है, हम लोग के आया पर अगर आप इंस्टिट्यूट में एपलाई करते हैं, तो सबस करो, कभी आपका मेशीन का सेंसर टूड़ गया, कभी मेशीन का बेल टूड़ गया, चोटा मोटा जो प्रॉब्लम साते रहता है, यह भी आप लोग को सीखने को मिल जाएगा, उसके बाद अगर चाहते हैं, तो हम लोग आपको जॉब प्लेस्मेंट भी प्रोवाइड करें तो इसमें क्या होता है, हम लोग के पास काफी सारे क्लाइन्स आते हैं, जिनको कंपीटर का नॉलेज नहीं होता है, जो normal कारपेंटर्स लोग होता है, वो मशीन लेने से कतरा आते है, वो हम लोग को यह बोलता है, कि भीया, मशीन तो ले लेंगे, अभी हाथ से कर रहे है, म आपको खली designing का काम देखना है जो कि हम लोग आपको सिखा चुके हैं उसके बाद वो customer जो है आपको pay करेगा हर मेरा यह तो हो गया placement का बाद और यह placement आज के रिट में 100% placement है अगर आज आप हम लोग किया पर सिखने के लिए आते हैं तो हम लोग आपको placement 100% देंगे उसके में काम कर सकते हैं तो इसके बाद में भी आगर आपको खुद का मिशिन चलाना है बहुत जान ऐसा है कि मशीन लेने से पहले भी यह बोते हैं की सर हम लोग को आपकी आपब आ के पहले सेखना है तिन मैना उसके बाद या फिया दो मैना उसके बाद हम लोग machine purchase करेंगे आज ऐसा नहीं कि आज अगर आप हम लोग से ट्रेनिंग नहीं लेते हैं फिर हम लोग से क्लास नहीं करते हैं तो आप मशीन नहीं चला पाएंगी यह सरा सर गलत बात है हम लोग आपको अलमोस 12 से 13000 डिजाइंस देंगे जो कि 99 परसंट या फिर 98 परसंट कॉमन डिजाइंस रहता है उसमें से आप अगर नॉमल डिजाइंस को खोलना है कंपीटर में सेट करना है मेशीन कर देगा मैं कौन सा बात कर रहा है वह यह है कि अगर कोई कस्टोमर आपके पास आता है एक गूगल से फॉटो लेके एक दरवाजा का फॉटो या फिर एक बेट का फॉटो वह डिजाइन बनाएंगे तो यह मार्केट में जो डिजाइन नॉर्मिली फैला हुआ है तो उनसे आप हो सकता है कि अगर कोई एक दरवाजा काटने का पंदा सो रुपया ले रहा आप दो हज़र रुपया चार्ज कर सकते बिकास इसता मोनोपली मार्केट ठीक है यह जो है य जिनके पास already CNC router है जिनको सिखने का इच्छा नहीं है बस उनको यह चीए कि हम लोग के end से आपको designing किया जाएगा ठीक है और आप हम लोग से एक चार्ज लेंगे ठीक हम लोग आपसे चार्ज लेंगे सपोस करो एक डिजाइनिंग का 500 रुपया 600 रुपया एक्सवाइज ज करें तो यह है पहला बात हम लोग institute खोलने वाले हैं जो की December या January से हम लोग का full fledges में start हो जाएगा उसमें चार्ट टाइप का हम लोग काम कर सकते है अगर आपको जॉब चाहिए ठीक है मार्केट में जॉब का बहुत इल्दा तयात की रेट में अगर आपको टेक्निकल लाइन पर जॉब चाहिए तो आप हम लोग के पास आके enroll कीजिए हम लोग आपको मेशिन में डिजाइनिंग शिखाएंगे मेशिन चलाना शिखाएंग आपको हम लोग के आप ही काम करना है, ठीक है, आप हम लोग के आप इस सीक्रेक, आपको कोई दूसरा जगा में जाना नहीं है, आप हम लोग जैसे मेशीने सेल करते हैं, आपको वा पर जाके इंस्टॉलेशन करना है, ट्रेनिंग देना है, सर्विस सपोर्ट देना है, तो वो भी आप हम लोग के company में कर सकते हैं चौथा अगर आपके पास पुराना है आप दिल्ली में हो, गुजराट में हो, पंजाब में हो कई पे भी हो, आपके पास already machine है आपको designing करवाना है जो design आपके computer में नहीं है वो design का photo अगर आप हम लोग को पहेजेंगे वो भी provide करेंगे अभी हम लोग से जो router machine लेंगे अगर आप लोग को चाहिए इस hard and fast rule नहीं है अगर आपको चाहिए machine के साथ operator हम लोग आपको operator भी provide करेंगे लेकिन एक चीज़ में बता देना चाहता हो काफी customers मेरे को phone करते रहता है continuously मैं भी कभी कबार busy रहता हूँ ठीक है अभी हम लोग क्या मेरे काफी सारे friends customers है कोई जारखंट से है कोई बिहार से है कोई कनाटका से है कोई चन्नाई से है हम लोग को call कर रहे है कि machines चाहिए तो मैं एक चीज़ बहुत important है मैं clear कर देता हूँ आज के rate में as of now आज के rate में हम लोग machines out of North Eastern zone provide नहीं कर रहे है West Bengal तक हम लोग कर रहे है कुछ-कुछ region तक जैसे की कुछ बिहार हो गया अलिपूर्द्वार हो गया, सिलिगूरी हो गया कुछ-कुछ regions में हम लोग अपना machines को provide कर रहे है लेकिन मेरा main एक factor reference कि आज के rate में अगर मैं आपको machine दे दूँ मैं हूँ गुहाटी में अगर मैं आप है पंजाब में या फिर आप है कश्मीर में machine बेचना तो मेरा दायहाद का खेल है मैं आपको बेच सकता हूँ मैं आपको ऐसा rate दूँगा ऐसा quality का machine दूँगा जो आपको favorable लगेगा आप मेरे से low machine लेकिन उसके बाद अगर आपका machine कभी खराब होता है तो मैं उस time पर आपको service नहीं दे पाऊँगा क्योंकि as of now मेरे को कोई शरम नहीं है whatever I am मैं मूग के उपर बोल सकता हूँ आपका ठीक है आज की rate में हम लोग मैंने बहुत scratch level से start किया friends मैं तब मेरे पास जिब 30-40,000 रुबिया था उस time से मैंने अपना business को start किया तो मैं किसी का पैसा के साथ है फिर खुद का profit के लिए किसी का loss करू वो मेरा mentality है ही नहीं और मेरा machine जो है चाहिए इसका weight हो गया machine के अंदर बहुत जन है ब्रेक मोटर बगएरा लगाते नहीं customers को ऐसे ही मतब C बना के base देते है that is not right actually if you are doing business do it with the principles machine अगर आप business कर रहे हैं तो business को principles के साथ कीजिए तब आपका business जो है काफी अच्छा जाएगा आज मैंने भी start किया था दो machine इस तीन machine से start किया था आज के रिट में मेरा पुरा factory भड़ा भड़ा परावा है machine क्यों परावा है क्यों कि customers को पता है आज के रिट में ऐसा नहीं कि हम लोग इंडिया माट से हम लोग के पास आता है मेरे पास जो की बहुत लाजमी है वो complaint यह है कि जैसे कि suppose करो आज आपको computer चलाना नहीं आता है तो मेरा engineer जाएगा अभी तो वो पंडा दिन बीज दिन एक मेना दो मेना नहीं बैठ सकता है एक installation पर वो normal सा चीज है तो आज मेरा जब engineer जाएगा वो दो दिन का तिन दिन का चार दिन का पास दिन का ट्रेनिंग दे दिया लेकिन जो computer चलाए नहीं कभी तो इसके लिए यह designing का काम करना है फिर करना थोड़ा सा difficult हो जाता है that is very common actually वो अपने को phone करते रहते हैं इस जगह पर आके में भूल गया इस जगह में आके भूल गया तो क्या अपनी लिए भी थोड़ा सा इक टायर सम हो जाता है इसके लिए हम लोग proper एक team बना रहे है भी तेक है आपको designing चाहिए आपको toolpath set करना है आपको छोटा मोटा कई पे भी remote में भी issues आ रहा है आप सब चीज़ बे फिकर हम लोग से phone करके पूछ लीजिए हम लोग का पुरा team बैठा हुआ रहेगा ट्रेनिंग से स्टार्ट करके machine operation तक सब कुछ हम लोग देंगे और रहाबात अलग पैन इंडिया मेशिन सप्लाई करना by next year January 2025 से हम लोग पैन इंडिया serviceable है friends जी हाँ हम लोग पैन इंडिया serviceable है और machines का price मैं आपको ऐसा दूंगा कि आपको खुद को लगेगा कि नहीं price is very genuine price ठीक है बहुत जन है मेरे clients phone करके मेरे को पूछते है आपका सबसे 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 वाला machine कितना रेट का है ठीक है तो यह सबसे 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 वाला machines यह थोड़ा सा problematic चीज है क्योंकि जब आप सस्ता लेने जाएंगे न तो आपको मेशिन के अंदर आपको specifications नहीं मिलेगा ठीक है अच्छा लीजिए ऐसा नहीं है कि तीन लाग रुपया का अगर आपका budget है और मैं आपको बोल रहा हूँ कि हैवी डूटी बना कि चाल लाग रुपया तक का हो रहा है तो बेकर वो तीन लाग रुपया को आप वेस्ट मत कीजिए कई पर तो कि आप machine चलाएंगे काम नहीं आएगा problem देगा हर दुसरा दिन मोटर का speed नहीं आएगा spindle गरम हो जाएगा वगएरा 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 इससे अच्छा एक ही बार लीजिए तो अच्छा machine लीजिए मेरा यह मानना है और अगर आप एक बार में machine नहीं ले सकते हैं तो आप कुछ दिन रुख जाहिए उसके बाद आप machine हम लोग के company के थो से नहीं करवाते हैं आज इसे मेरा company का नाम है TTV Technologies Private Limited तो हम लोग TTV Technologies के थो से आपको loan process नहीं करवाते हैं हम लोग के पास banks काफी सारे banks का merge up किया हुआ है ठेक है उन लोग आपको loan देंगे जैसे SDFC, SBI वगएरा वगएरा IC, ACI, Private Banks, Government Banks काफी सारे banks है वो आ है आपका कुछ कुछ documents जो है वो important है वो necessary है वो चाहिए चाहिए अगर आपके पास documents नहीं है तब please loan के लिए मत बोलिए क्योंकि आपको मिलेगा नी बेकर आप निराश होंगे आपका expectation होगा सबसे पहले important चीज़ अगर आपको private loan करवाना है तो वो क्या है मैं आपको बता चीज़ है यह rotation भले हो दूसरा चीज़ है trade license अगर business करें तो आपका trade license बहुत important है तीसरा आपका सबसे important चीज़ है ITR file जिसको हम लोग बलते income tax का return file minimum 3 years का income tax का return file चाहिए आपका civil score अच्छा होना चाहिए आपका GST certificate होना चाहिए यह और आपका आधार कार्ट पैंड आपके बास ITR file नहीं है तो उनलग भी मांगते है मेरे से तो मैं उस जगह पर उनको नहीं provide कर सकता है क्योंकि मैं तो नहीं दे रहा हूं वह ultimately bank दे रहा है bank का जो criteria तो bank follow करेगा in that case मैं आपको क्या suggest करता हूं आज की rate में banks जो है like women's के लिए भी काफी सारे loan प्रोवाइड क आप यह काम कर रहे हैं यह जो काम है यह वाला काम पर हाथ से करें तो बहुत टाइम लगता है अब भी हम लोग एक मेशीन लेना है इस टाप का CNC router मेशीन तो वह वाला मेशीन अगर हम लोग लेना चाहते तो हम लोग का business जो है वह बहुत अच्छा run करेगा तो in that case bank आपको आपको यह document दीजिए आपको कुछ mortgage है या क्या है तो बैंक से बात किजिए उसके बाद में भी smart schemes वगेरा भी मुद्रा schemes में भी है काफी अलग-अलग schemes है जिसमें आप अपना आपका कोई wife है आपका ममी है या फिर आपका बहन है उनके नाम के भी आप loan ले सकते हैं बहुत करो machine का rate है पाच लाग रुपया आप दो लाग रुपया आपके पास है डाउन पर में देने के लिए bank से आपको चाहिए तीन लाग रुपया पहले bank के पास जाईए बात कर लीजिए उसके पास मेरे पास आईए machines देखिए हम लोग आपको quotations बना के देंगे वो quotation बैंक में सब्मीट कीजिए bank क्या करेगा वो पैसा मेरे account पर transfer कर देगा transfer करने के बाद same day या next day हम लोग machine dispatch कर देंगे उसके ही next day मेरे engineer चला जाएगा आपके पास तो ये पूरा का पूरा जो structure है मेरे काफी सारे viewers है friends काफी सारे आप लोग इतना प्यार करते है इतना comments देते है मेरे को बहुत लाइक दिल से अच्छा लगता है काफी बहुत टाइम पर मैं reply नहीं दे पाता हूँ actually क्या है इतने सारे काम को handle करना then YouTube का वीडियो बनाना तो रहता हेक्तिक हो जाता है लेकिन अभी सब कुछ streamline पर आज चुका है like everything is sorted now so उसके लिए अभी हम लोग regular कुछ ना कुछ वीडियो बनाने का try करेंगे तो यह वाला जो मतब वीडियो था यह मैंने specially इसलिए बनाया था कि बहुत सारे जो मेरे clients है वह designing के लिए training के लिए मेरे को पूछते रहते हैं यह वीडियो में मैंने आपको पुरा clear किया है कि artcam का design हो गया AutoCat का design हो गया एपी CorelDraw का design हो गय जो भी है आपको वीडियो में पूरा समझ में आ गया होगा second important चीज जो है loan के बारे में यह facilities के बारे में तो वह इसको मतलब वह भी मैंने अभी clear कर दिया क्या bank वगरा जाईए और अगर आपके पास सारा documents है तो आप मेरे पास भी आ सकते हम लोग भी काफी सारे customers को loan करवा के देते है ठीक है नौ परसन दस परसन yearly interest rate के साथ उसके साथ भी हम लोग आपको machines provide करेंगे उसके बाद में भी आपको अगर machines का demo देखना है यह machines का कुछ भी वह चीए तो वह भी हम लोग आपको दे सकते है without any problem तो आप एक बार आईए हम लोग के पास quati के अंदर में हम ल double head चीए वह भी अपने पास जैसे ready stock रहता है उसके बाद में भी जैसे wood working industries का सारा machines friends अगर आपको machines के अंदर कुछ भी machines चीए जैसे रंधा machine हो गया जिसको हम लोग planner machines भी बोलते है उसके साथ bandsों के साथ चीए वह भी आपको मिलेगा और anytime ready stock मिलेगा उसके बाद router machines हो गया stone router, wood router, twin one router, rotary के साथ router, double head के साथ router, stepper motor के साथ, servo motor के साथ, gearbox के साथ, सब कुछ मेरे पास ready stock है तो इसके बाद अगर आपको laser cutting machines चीए मेरे पास A4 sizes start करके 8 foot by 4 foot का भी machines पढ़ा हो है ready stock में ठीक है तो standard जो machine है वह हम लोग का भी 1390 या 1410 है मतलब 4 foot by 3 foot का machine और सारे 4 foot by 3 foot का CO2 laser cutting machine ये दोनों machines भी अपने पास आचके लेट में ready stock में पढ़ा हुआ है उसके बाद में अगर आपको चाहिए कि vacuum membrane press machines जो अभी मैंने recently एक video डाला था vacuum membrane press machines भी अपने पास ready stock में है उसके पास ready stock में नहीं है वो हम लोग manufacture करते है as per client order कि आपको horizontal में चाहिए फिर कैसा चाहिए vertical में चीए double trolley चीए single trolley चीए कितना heaters चीए वगरा वगरा edge bending machines हो गया cold press machines हो गया फिर अभी हम लोग धीरे-धीरे करके पुरा fully modular furniture का सब machines के साथ start कर रहे है तो आप जैसे कि देख सकते हैं मैं वीडियो का ज्यादा लेंदन नहीं करूंगा अगर आपको और भी कोई information देख सकते हैं मेशिन्स हो हैं हम लोग के पास काफी heavy duty structure में बनावा जैसे यह वाला machine देख सकते हैं इसमें हम लोग काफी heavy structure में बनाते हैं जैसे मेरा machines का मैंने आपको पहले बोल दिया था मेरा machines का height काफी high रहता है ठीक है high इसलिए रहता है कि की ऊफर में मेरा break motor लगा र लेंगे तो in that case में आपको यह बोलूँगा कि अगर आपको normal start करना है कम budget के अंदर stepper motor के साथ लीजिए लेकिन stepper motor भी अगर आप लेंगे साथ में brake motor लगावा रहना चाहिए machine के अंदर में ball screw अगर अच्छा होना चाहिए brake motor जो है कपली के साथ लगाव रहना चाहिए that is very important friends सारे 3 kilowatt का spindle कते मत लेना ठीक है मैं आपको अपना experience से बोला हो सकता मैं right हूँ हो सकता मैं wrong हूँ 3.5 kilowatt का spindle भूल से भी मत लेना ठीक है क्योंकि 3.5 kilowatt का spindle है न वह छोटा सा हलका सा spindle होता है छोटा से एरिया रहता है तो उसकी में आप mdf अगरा काम तो कर सकते हैं चोटा मोटा काम जैसे आप लक्री वगरा में काम में आएंगे न फिर आपका अगर तो अगर से duration जाद चलाना है उस जवाप पर आपका spindle जो है वह जवाब दे देगा मिनीमम सारे 4 kg का लगाई 6 kg का लगाने इस तो और भी अच्छा है हम लोग का जो standard model अगर मैं आपको बोलू हम लोग machines के अंदर क्या देते मैं बोलूँगा थोड़ा सा या पर लेके आने के लिए मैं आपको मेरा standard machines दिखाता हूँ तो यह जैसे आप देख सकते हैं यह हम लोग का standard machine है यह जैसे spindle हो गया यह वाला spindle जो है यह हम लोग 6 kg का या फिस सारे 4 kg का देते है इसका coolate का जो size होता है न वो हम लोग year 32 देते है बहुत जन year 25 coolate भी देता है year 25 तो सा छोटा हो जाता है मत लिज यह size बड़ा है performance अच्छा मिलेगा spindle का जो bearings वगएरा है वो बड़ा रहता है cooling capacity अच्छा है ज्यादा आप run कर सकते machines को है न उसके बाद अब machines का height देखे कितना height है इसका height इसलिए है बहुत जनका machine अब देखना इतना समी height खतम है इतना से area में height खतम है उन लोग brake motor वगरा नहीं लगाता है गर लगाते भी तो normal motor को उल्टा करके लगा देते है जैसे कि मैंने आपको मेरा पुराना वीडियो में भी बोला है यह वाले machine के अंदर हम लोग brake motor इतना जेगा पर रुखेगा ठीक है अगर आपका कम कर रहा है इस level पर तो आपका यही पर रुख जाएगा यह तो अगर आपका brake motor नहीं रहेगा तो अंदर दब जाएगा थोड़ा सा दबने के बाद क्या है next time से अपका जब स्टार्ट होगा तो lining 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 करके स्टार्ट हो लाइक बहुत कॉल साते सब मेरे को यही चीज़ बोलते हैं यह प्रॉब्लम है वह प्रॉब्लम है तो फिंडल आप minimum 6 किलोवाट यह सारे 4 किलोवाट का लीजिए यह 32 कूलेट के साथ अगर आप HQD का स्पिंडल दे रहे तो उसके साथ यह जो आपका बॉल स्कू है यह सेंसर से आपका मेशीन में अनाप्शना प्रॉब्लम आते रहेगा सेंसर आप अच्छा कॉलीटिका लीजिए कॉपलर के साथ जैसे कि मैंने आपको बताया ब्रेक मोटर लगा हुआ रहना चीए ठीक है उसके बाद जिसे मेशीन का जो यहां पर आपका मोटर लगता है मोट लिखाता हूँ मैं बोलूगा थोरदा सामने लेकिया है यह जो है फ्रेंस दिखी है इसमें क्या होता है ना जैसे आपका वी एवडि है ठीक है यह बहुत जन नहीं लगाते हैं इसको हम लोग बोलते हैं इसको कउन्टेक्टर बोलता है इसको तो फिल्टर हो गया यह जो च इसको हम लोग बोलता है timing relay, timing relay क्या होता है friends, आज जैसे यह वाला router है, ऊपर में brake motor लगा हुआ है, brake motor देखिए क्या होता है, machines का finishing का बात होता है, machine तो आप किसी से भी ले लेंगे, लेकिन machine का finishing कैसा आपका देखा, यह बहुत एक important factor है, यह जो brake motor होता है, यह brake motor जैसे यह वाल के साथ लगा हुआ है, और coupling के साथ लगा हो रहने से क्या होता है, current चला जाने से कभी भी z axis है, यह down हो जाता है कभी कभी, ठीक है, अगर यह वाला आपको down नहीं करना है न, तो brake motor लगाते है, तो कभी कबर क्या होता है, brake motor भी कभी काम नहीं देता है, ठीक है, उस जगा पर यह आता है आपका timing relay, Google में search कर लेना, ऐसा नहीं कि मैं कुछ बोल रहा है, आप मेरे को अंदा भरुजा करते हो, इसको हम लोग बोलता है timing relay, timing relay को हम लोग brake motor के साथ attach कर देते हैं, ठीक है, कभी आपका brake motor slip हो जाए, timing relay जो है आपका machine को बचा लेता है, ठीक है, यह बहुत ए जैसे cabinet आप देख सकते हैं, यह वाला cabinet है, हम लोग का both side आता है, यह देखे है, सादा खुल के बाहर निकल के आ गया, यह हम लोग का transformer है, ठीक है, यह हम लोग का रिच आटो का card है, यह हम लोग का drives है, यह हम लोग का drives है, यह हम लोग का बहुत अच्छा quality होता है, तो यह को लेना, इससे कम मत लेना, minimum machine का weight होना चाहिए, 1500 kg, 1400 से 1500 kg is very nice weight, machine robust होना चाहिए, vibration नहीं देना चाहिए, ठीक है, machine का spindle जो है, minimum to minimum सारे 4 kilowatt होना चाहिए, सारे 4 नहीं होता है, मतब सारे 4 के जगा अगर आप 6 ले सकते हो, तो उसमें कोई बाती नहीं है, कि 6 kilowatt जो है, वो हड़ा कर सकता है, वो लेविल बहुत अच्छा रहता है, उसके बाद, sensor वगएरा थोड़सा अच्छा quality का लेना, machine के साथ, machine का गैनिटरी वगएरा का weight देख लेना कि कि इतना भारी है, कितना वोजन है, machine का quality कैसा है, है ना, उसके बाद ही आप machine लेना, क्योंकि यह सब जो machine है, अगर आपका किसमत में आपको अच्छा machine मिल गया, तब तो आप बिना सोचे समझे, machine को चलाते रहो गया, और आपका कमाई आते रहेगा, लेकिन अगर आपका किसमत में खराब machine आ गया, और आगर आपको वैसा company मिल गया, जो कि आपको service नहीं दे रहा है, तब आपका जो भी पैसा लगाव है ना वो सारा रोते रोते फे चलावा जाएगा प्लीस मेरा बात को दूसरा सेंस में मत लेना मैं इस मार्केट को बहुत सामने से देखा हूँ ठीक है बेचने से पहले बहुत आदमी लोग इतना अच्छा-च्छा कमीटमेंस देते हैं यह कर दूंगा धिमका बेचने के बाद उनका अता-पता नहीं रहता है वह कहा है उनका दुनिया कहा है आपको भी नहीं चलेगा तो नौर्ट इस्टन जोन में तो आज के डिट में कॉम्पेटिशन वैसा ज्यादा मतब बहुत हो गया है ठीक है फिर भी क्लाइंट्स लोग हम लोग के पा मोटर है ठीक है यह वाला राउटर को आप देख सकते हैं यह वाला मोटर लगावा है यह वाला कप्लर लगावा है यह वाला कप्लर के साथ यह जो होल देखना है ना यह होल पर यह वाला मोटर जो है यह उल्टा करके ऐसे लगा देते हैं हम लोग तो इस टैप का यह हम लो तो जैसे कि आज इस वीडियो पर मैंने आपको पूरा इनफोर्मेशन दिया, राउटर मेशीन मैंने आपको पूरा दिखाया, ठीक हैं? कि हम लोग की पर कैसा कैसे स्टॉट्स परे वह ए हम लोग का जो फैक्टरी है फ्रेंड यह है अमिन गाउ में, आमिन गाव DC office DC office किसी को भी पूछिए Google में कई पे भी आप देखिए आमिन गाव DC office के समने हम लोग का factory है CNC router, laser cutting machine Randa machine, wood working machine सब कुछ अपने पास ready stock है अभी जैसे कि मेरे पास regular machines का deliveries होते रहता है ठीक है तब कभी भी आईए आप जो भी जगा से हम लोग का जो machines है सब जगा पे लगावा है जैसे कि नागा लेंड में अगर मैं बात करूँ मैलोरी से लेके डीमापूर तक, पुराना बजर से लेके वोखा तक, ट्विन संग से लेके सब जगा पे, सिफ सागर, जोरहाट वगेरा धूबरी में, चापर में, बरपेटा में अलमगंज में फिर आपका जैपूर वजार में फिर आपका अगिया में, लख्षीपूर में देवहाटी चॉक में सब जगा में मेरा machines लगा हुआ है यहाँ पे अगर सिफ सागर का में बात करूँ जोरहाट का में बात करूँ सब जगा पर अपना machines लगा हुआ है तो आपको एक चीस्तों बहुत strong feeling है कि आज अगर आप मेरे से machine लेंगे ना तो अगर मैं machine बेचने के बाद अपको अगर service नहीं दे सकता हूँ तो आप directly मेरा factory में आ सकते हैं मेरे को पकड़ सकते हैं यही चीस अगर आप बाहर ते लेते हैं तो फिर आपका region नहीं है आप वहापे जाके मतलब वह नहीं बोल सकते कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ इसलिए मेरे अंदर में डर है मेरे अंदर में इंसानियत भी है तो मैं खराब मेशिन कभी ही नहीं देताओ किसी को भी नहीं बेचूंगा मैं अगर मेरा budget में नहीं आता एक मेशिन पर गए 10-15-20,000 पर नहीं कमाए तो क्या ही कमाए है ना इतना ज़्यादा खर्चा करके तो बोजजन है जो price देखते है फ्रेंस कभी भी machines खरीदने से पहले ये मत पूचिए आपका machine का starting price किया है मैं आपको धाई लाक में भी machine दे दू वो machine आपको चली गई नहीं वो machine आप कुछ दिन काम करेंगे Z axis रहेगा 2 mm का spindle रहेगा हलका वाला VFD रहेगा सस्ता वाला और तो कुछ-कुछ जगह पे मैंने ऐसा भी देखा है कि आज की rate में बहुत जन machines का rate कम करने के चकर पे refurbished motors वगरा लगाते है ठीक है ये जो spindle होते है ये spindle क्या होता है warranty period में जब फराब हो जाता है ये spindles को return कर देते है company को वो spindles है वो repair होता है ठीक है रिपेर होने के बाद वो सब जो spindle है उसको stickering किया जाता है नया से और फिर उसको लगा जाता है कुछ दिन तो चलेगा उसके बाद फिर से spindle में problem आना start हो जाएगा तो इस सब internal चीज़े में बताना नहीं चाता हो प्यां को करता है क्या नहीं करता मेरे को नहीं पता सुना है हो सकता है सही है हो सकता है घलत है पता नहीं लेकिन कोई अगर आपको सस्ता में मेशीन दे रहा है एक छीज़ हमेशा याद रखिए machine का behal question क्या है फिर कि ये machine जब करें आपको प्रस्ट करना का सकते हैं अभी और एक चीश में आपको इंफर्मेशन देना चाहता हो फ्रेंज तूथाउजन प्रेंटी फॉर मतलब इसी महना नवेंबर को 22 इस और 24 को हम लोग का एक्जिवीशन हैं सरुसोज़ाई स्टेडियम में नौथ इस्टन वूड एक्सपो ठीक है मैं आप सबको तहे दिल से वेलकम करता हूँ आप आए इस एक्जिबिशन पे हम लोग का भी एक स्टॉल लगा रहा है हम लोग का फर्स टाइम होगा और हम लोग जो है राउटर्स वगेरा हम लोग वापर डिस्प्ले हम लोग का स्टॉल लंबर है वापर हम लोग अपना मेशीन का डिस्प्ले करेंगे आप आईए हम लोग को बहुत अच्छा लगेगा और इस टाइप का और भी वीडियो देखने के लिए अगर आपका कुछ भी और भी कॉस्टेंस है तो मेरे को कॉमेंट शेक्शन के ज़र हमेरी मच्छ हमेरी मच्छ